Welcome to exam Sahpathi. आज के इस वीडियो में हम लोग अपना monthly current affairs कर रहे हैं और इसमें हम लोग मई माह के जो है, जो मई माह में जितनी महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं आज के वीडियो में हम इसको देखेंगे। इसी तरह से चार पांच पार्ट में हम लोग मई माह के सभी जो है कैटेगरीज को देख लेंगे, ठीक है ना। आज के वीडियो में हम लोग मई माह में हुई सभी महत्वपूर्ण नियुक्तियों को देखेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा Telegram, Instagram और Facebook पर भी हमें आप Follow कर सकते हैं। तो देखते हैं मई माह में हुई महत्वपूर्ण नियुक्तियों को। राजीव कुमार को भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया, ठीक। तो मुख्य चुनाव आयुक्त अभी हाल ही में कौन नियुक्त किए गए हैं? तो वो नियुक्त किए गए हैं राजीव कुमार। इसके पहले कौन थे? सुशील चंद्रा थे, ठीक है ना। संगीता सिंह को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी कि सीबीडीटी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो सीबीडीटी का चेयरमैन कौन बनी है? तो ये बनी है संगीता सिंह। नेक्स्ट हमारा है संजीव कपूर ने भारतीय वायुसेना के महानिदेशक और इसमें जो है किस क्षेत्र में इन्हें जो है महानिदेशक बनाया गया है? निरीक्षण और सुरक्षा के लिए, ठीक है ना। निरीक्षण और सुरक्षा के लिए भारतीय वायुसेना के महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है संजीव कपूर को। निधि छिब्बर को केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई की जो नई अध्यक्ष बनी है वो कौन है? वो है आपकी निधि छिब्बर। इसके पहले कौन थे? तो इसे इसके पहले थे आपके विनीत जोशी। ओके, नेक्स्ट हमारा है मणिक साहा त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं। तो अभी हाल ही में विप्लव कुमार देव जो है उन्होंने इस्तीफा दे दिया, तब मणिक साहा जो है वहाँ के त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री बने हैं। नीलोफर खान कश्मीर विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति नियुक्त की गई हैं। तो कश्मीर विश्वविद्यालय की प्रथम महिला कुलपति कौन बनी है? तो वो बनी है नीलोफर खान। अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि त्रिपुरा के राज्यपाल का क्या नाम है तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है तरुण कपूर को प्रधानमंत्री कार्यालय में प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में नियुक्ति की नियुक्ति जो है दी गई है। तो प्रधानमंत्री के सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है अभी हाल ही में? तो तरुण कपूर को नियुक्त किया गया है। दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो वो हैं आपके यूं सुक योल, ठीक है, दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति। कमर जमान को पाकिस्तान ने नई दिल्ली में अपना व्यापार मंत्री नियुक्त किया है। तब भारत के साथ पाकिस्तान ने अपने व्यापार को फिर से स्टार्ट किया है और उसके लिए जो है व्यापार मंत्री नियुक्त किया गया है किसे? कमर जमान को, पाकिस्तान का, ठीक है ना। रानिल विक्रमसिंघे ये क्या बने हैं? तो ये श्रीलंका के नए जो है प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है। अभी वहाँ पे जो है आपातकाल के चलते वहाँ के प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दे दिया था, तो उसके बाद जो है आपके रानिल विक्रमसिंघे को जो है नया प्रधानमंत्री बनाया गया श्रीलंका का। नेक्स्ट हमारा है एयर इंडिया का मुख्य सीईओ और एमडी जो है किसे नियुक्त किए जाने की घोषणा की है? तो सीईओ और एमडी जो है ये बनाए गए हैं कैंपबेल विल्सन, ठीक है। जबकि आपके प्रेसिडेंट कौन है? तो एन चंद्रशेखरन जो हैं, नटराजन चंद्रशेखरन, वो आपके प्रेसिडेंट हैं। और सीईओ और एमडी किसे नियुक्त किया गया है एयर इंडिया का भी हाल ही में? तो वो है आपके कैंपबेल विल्सन।
संजीव बजाज ने वर्ष 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया है। तो याद रखना ये आपकी इंपॉर्टेंट संस्था होती है भारतीय उद्योग परिसंघ परिसंघ, और इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो 2022-23 के लिए संजीव बजाज को बनाया गया है। इन्फोसिस कंपनी के सीईओ और एमडी के रूप में फिर से पुनः किसे नियुक्त किया गया है? तो इन्फोसिस के सीईओ और एमडी पहले से ही कौन थे? शशि सलील पारेख थे। अब इन्हें फिर से जो है नियुक्त कर दिया गया है इन्फोसिस इन्फोसिस कंपनी का सीईओ और एमडी। नेक्स्ट हमारे हैं विनय कुमार सक्सेना। इनको जो है क्या बनाया गया है? तो इनको राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिल्ली का बाईसवां उपराज्यपाल नियुक्त किया है। तो दिल्ली के वर्तमान में उपराज्यपाल कौन है? तो वो आपके बनाए गए हैं विनय कुमार सक्सेना। अभी हाल ही में अनिल बैजल ने इस्तीफा दे दिया था। भारतीय महिला मुक्केबाज जिनका नाम क्या है? लवलीना बोरगोहेन, और इन्होंने जो है अभी कांस्य पदक जीता था आपके टोक्यो ओलंपिक में, ठीक है। इन्हों इन्हें क्या बनाया गया है? तो इन्हें अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की एथलीट समिति का अध्यक्ष चुना गया है। तो अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी समिति जो है उसकी एथलीट समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो लवलीना बोरगोहेन को। इसके अलावा आप याद रखेंगे कि शिव थापा को जो है इसका एक सदस्य चुना गया है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के एथलीट समिति का एक सदस्य जो है किसे चुना गया है? शिव थापा को। और अध्यक्ष कौन बनाई गई हैं? तो वो है आपकी लवलीना बोरगोहेन। अगला है हमारा डॉक्टर टेड्रोस एधनोम घेब्रेयसस, और इस नाम से आप लोग परिचित होंगे क्योंकि ये जो है पहले से ही विश्व स्वास्थ्य संगठन के जो है महानिदेशक थे। अब इन्हें फिर से जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन का महानिदेशक चुन लिया गया है, ठीक है। तो अगले पाँच वर्षों तक ये फिर से रहेंगे doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus. Next हमारा है लोकपाल के अध्यक्ष का अतिरिक्त प्रभार जो है अभी हाल ही में किसे दिया गया? तो ये दिया गया है प्रदीप कुमार मोहंती को, ठीक है। किसका? लोकपाल के अध्यक्ष का जो है अतिरिक्त प्रभार इन्हें दिया गया है। अगला है हमारा एस एस मुंद्रा को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का जो है नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। स्थापना कब होती है इसकी? अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में, ठीक है। और अब जो है अभी हाल ही में एस एस मुंद्रा को इसका नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। एंथनी एल्बनीज ये क्या बने हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। इसके पहले कौन थे? तो इसके पहले थे स्कॉट मॉरिसन, लेकिन अब जो है चुनावों में कौन चुने गए हैं? तो वो चुने गए हैं एंथनी एल्बनीज। नेक्स्ट हमारा है शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान संयुक्त अरब अमीरात के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। तो नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान, ठीक है। ये अभी संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई के नए राष्ट्रपति बने हैं। एलिजाबेथ बॉर्न ये क्या बनी है? तो ये आपके फ्रांस की जो है महिला, दूसरी महिला प्रधानमंत्री हैं, यानी कि फ्रांस की प्रधानमंत्री वर्तमान में कौन बनी है? तो वो बनी है एलिजाबेथ बोर्न। और फ्रांस के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? अगर आपको पता हो तो आप कमेंट करके बताना फ्रांस के राष्ट्रपति का नाम। ओके, अगला हमारा हसन शेख महमूद सोमालिया के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। तो सोमालिया के नए राष्ट्रपति भी हाल ही में कौन बने हैं? तो वो बने हैं हसन शेख महमूद। किस भारतीय को विश्व व्यापार संगठन के व्यापार की तकनीकी बाधाओं पर समिति का अध्यक्ष बनाया गया है? तो विश्व व्यापार संगठन का अध्यक्ष नहीं है, जबकि विश्व व्यापार संगठन के अंदर एक समिति है जो कि है व्यापार की तकनीकी बाधाओं पर समिति। इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये अनवर हुसैन शेख को बनाया गया है और ये आपके भारतीय हैं, ठीक है ना। अगला है हमारा, किस भारतीय मूल के व्यक्ति को अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए का पहला मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है नंद मूल चंदानी को, ठीक है ना। तो सीआईए का पहला मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी एक भारतीय मूल का व्यक्ति जिसका नाम क्या है, नंद मूल चंदानी। तो ये हमारे इस माह के यानी कि मई मंथ के जो है महत्वपूर्ण नियुक्तियां थीं, ठीक है ना। सारी नियुक्तियों को एक साथ यहाँ पे आपने देख लिया। अब इसके बाद अगले वीडियो में हम लोग अवार्ड्स देखेंगे और इस तरह से अलग-अलग जो है कैटेगरीज में जो है हम लोग मंथ, monthly current affairs मई का कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।